सिंदबाद की समुद्री यात्रा। एक बार की बात है, बगदाद शहर में सिंदबाद नाम का एक व्यापारी रहता था। उसको घूमने का और समुद्री यात्राएं करने का बहुत शौक था। इसके लिए वो नाविकों के समूह में शामिल हो गया। एक बार वो नाविकों के समूह के साथ एक समुद्री यात्रा में जा रहा था। रास्ते में उनका जहाज समुद्री तूफान में फंस गया, जिसके कारण जहाज डूब गया। केवल सिंदबाद इस यात्रा में जिंदा बचा। सिंदबाद तैरता हुआ एक टापू पर पहुंचा। वो सुनसान टापू था। वहां सिंदबाद को एक पहाड़ की चोटी पर एक बड़ा सफेद रंग का पत्थर नजर आया। सिंदबाद ने उस गोल पत्थर के पास जाकर देखा, लेकिन उसको कुछ समझ नहीं आया। तभी सिंदबाद को आसमान में एक बहुत बड़ा पक्षी उड़ता हुआ नजर आया। वो उसी तरफ आ रहा था। तब सिंदबाद को समझ आया, वो बड़ा गोल पत्थर उस पक्षी का अंडा है। सिंदबाद वहीं कुछ देर छुपा रहा। जब वो पक्षी उड़ने लगा तो सिंदबाद भी उस टापू से निकलने के लिए उस पक्षी के पैर से चिपक गया। वो पक्षी उड़ता हुआ एक द्वीप पर पहुंचा जहां बहुत से सांप और हीरे थे। वो पक्षी सांप को खाने के लिए उस टापू पर उतरा था। सिंदबाद भी उस टापू पर उतरकर कुछ हीरे जवाहरात अपनी पगड़ी में छिपा लिए। जब पक्षी उड़ने लगा तो सिंदबाद भी उसके पैर पर दोबारा चिपक गया। अब की बार वो पक्षी उड़ता हुआ एक टापू में उतरा। उस टापू में सिंदबाद ने भी उतर कर देखा। उसको उस टापू में कुछ लोग नजर आए। सिंदबाद ने उनको अपने साथ जो समुद्री हादसा हुआ उसके बारे में बताया। वो लोग भी नाविक थे। उन्होंने सिंदबाद को अपने साथ नाव पर बैठा लिया। सिंदबाद इसके बाद उन लोगों की मदद से अपने बगदाद शहर पहुंचा। सिंदबाद ने वहां जाकर अपनी बीवी को सारी कहानी बताई। सिंदबाद ने अपने पगड़ी में छुपाए हीरे जवाहरात बेच दिए, जिसके कारण वो बहुत अमीर हो गया और अपनी बीवी बच्चों के साथ खुशी खुशी रहने लगा।